जी हाँ, आपने वीडियो टाइटल एंड थंबनेल में सही देखा है कि बहुत सारे MBA स्टूडेंट्स हैं जिन्हें MBA करने के बाद कैंपस प्लेसमेंट से जॉब नहीं मिलती या फिर एक्सटर्नल मार्केट से भी डिफिकल्टी होती है। डज दैट मीन कि आपने MBA नहीं करना चाहिए एंड कुछ और कोर्स में ऑप्ट करना चाहिए? ऐसा कुछ भी नहीं है। ये क्यों होता है और इसका इलाज क्या है वो भी इस वीडियो में आप जानोगे। इसीलिए चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करो एंड ऐसे वीडियोस को अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करो जो MBA करना चाहते हैं। पेरेंट्स को भी दिखा सकते हो, कोई इशू नहीं है, नॉर्मल कंटेंट है, किसी के भी समझ में आएगा। दो चीज़ें बहुत ही इंपॉर्टेंट है जब आप MBA करने की सोचते हो, आपका स्किल सेट क्या है और सेकंड इज कि आपके इंस्टीट्यूट में, आपके MBA कॉलेज में कौन से रिक्रूटर्स आते हैं, कौन सी कंपनीज आती है, और कंपनीज तो एक अलग चीज़ है, कौन से जॉब प्रोफाइल्स आती है। ठीक है, डिजिटल मार्केटिंग में जॉब करना है, डिजिटल मार्केटिंग में ढेरों प्रोफाइल्स है, उसमें से कौन सी प्रोफाइल में आपका एक्सपीरियंस है या फिर इंटरेस्ट है, वो सब मैटर करता है। फॉर एग्जांपल, आपने इंटर्नशिप में एक कोई कंपनी के साथ इंटर्नशिप की है जिसमें आपने एसईओ किया, एसईओ सीखा एंड ऑल दिस, तो आपको इंटरेस्ट है एसईओ में, आपके कॉलेज में भी ऐसी प्रोफाइल्स आती है एसईओ रिलेटेड, तो आराम से आपका प्लेसमेंट हो सकता है बिकॉज आपके पास रिलेवेंट एक्सपीरियंस है। बाकी आपके ऊपर है कि आप इंटरव्यू कैसे क्रैक करते हो, correct, that is controllable factor. लेकिन कुछ चीज़ें कंट्रोलेबल नहीं होती, जैसे आपके कॉलेज में जो रिक्रूटर्स आते हैं, क्या प्रोफाइल्स लेके आते हैं, हर साल वो वेरी हो सकती है। कुछ प्रोफाइल्स स्टैंडर्ड होती है, जैसे सेल्स वाली प्रोफाइल, ये तो आनी ही है, whether it is F M C G sale, bank होगी, रिटेल बैंकिंग इन जनरल, तो सेल्स वाली प्रोफाइल तो फॉर श्योर आनी है, रिसर्च वाली आनी है, फाइनेंस के बहुत सारी प्रोफाइल्स होती है वो भी आनी है। तो कुछ प्रोफाइल्स तो बाय डिफ़ॉल्ट फिक्स है एंड आप वैसे बंदे हो या बंदी हो जो ये जेनेरिक प्रोफाइल्स के आसपास अपना करियर बनाना चाहते हैं तो कोई इतना बड़ा इशू नहीं है, बिकॉज इंटर्नशिप भी आप जेनेरिक ही करोगे कोई role and the same will be helpful in the final placements. लेकिन व्हाट इफ आप एक स्पेसिफिक रोल के लिए you know सोचते हो या फिर आपने आपका करियर पाथ कुछ डिसाइड किया है, कुछ सोचा है, तो ऐसे केस में ना मिसमैच हो जाता है। For example, digital marketing domain में आपने इंटर्नशिप की कोई कंपनी के साथ, वहाँ पे सिर्फ एसईओ सीखा आपने, ठीक है, दो महीने, आपको इंटरेस्ट भी आ रहा है, बट देन ऐसी जॉब प्रोफाइल्स आपके कैंपस में नहीं आ रही। जब प्लेसमेंट स्टार्ट होता है, कंपनीज आने लगती है, ऐसी प्रोफाइल्स नहीं आ रही, तो क्या ही मतलब है, क्योंकि आप क्या करोगे ऐसे केस में, एक तो जो प्रोफाइल्स आ रहे हैं वहाँ पे जॉब कर लोगे, वहाँ पे भी दिक्कत ये होगी क्योंकि इंटर्नशिप का एक्सपीरियंस आपका अलग है, आपका वर्क एक्सपीरियंस है थोड़ा सा तो हेल्प हो सकती है बिकॉज आपने वहाँ पे मचाया है, तो it is by default understood कि थोड़ा आप यहाँ पे भी कंट्रीब्यूट कर सकते हो, तो वहाँ पे एज होता है। लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा तो फ्रेशर्स है, उनके पास दिखाने के लिए सिर्फ इंटर्नशिप का एक्सपीरियंस होता है, तो ऐसे केस में डिफिकल्ट हो जाता है क्योंकि यहाँ पे आपने इंटर्नशिप की है एंड जहाँ पे आप जॉब करना चाहते हो वो एकदम अलग अलग है, तो जस्टिफाई करना एंड उस इंटरव्यू को क्रैक करना इज़ अ चैलेंज। लेकिन आप कर सकते हो, ऐसा कोई मतलब इतना भी बड़ा चैलेंज नहीं, बहुत सारे स्टूडेंट्स करते भी हैं।
लेकिन फिर अगर आप ऐसे बंदे हो कि यार नहीं, मुझे जिस चीज़ में इंटरेस्ट है वहाँ पे ही जॉब चाहिए, वो इंस्टीट्यूट से हो, ऑन कैंपस हो या ऑफ कैंपस हो, तो आपको मिलेगा क्योंकि आपके पास स्किल सेट है, तो आप एक्सटर्नली भी अप्लाई कर सकते हो and that should start very early after your internship. Then आप एक बेटर पोजीशन में होंगे बिकॉज जो कंपनी आपके कैंपस पे आ रही है वहाँ पे ऐसा जॉब प्रोफाइल नहीं आया या फिर बेटर नहीं मिला जो आपको एक्सटर्नली ऑलरेडी मिल चुका है, तो टेंशन नहीं है, बैकअप है। लेकिन अगर आपको एक्सटर्नली भी नहीं मिला है और इंटरनली भी नहीं मिल रहा तो डिफिकल्ट हो जाता है। एंड बहुत सारे स्टूडेंट्स को नहीं मिलने का कारण एक्चुअली स्किल सेट होता है या फिर उनको पता ही नहीं एग्जैक्टली करना क्या है उनके करियर के साथ, तो ऐसे स्टूडेंट्स ना इंटरव्यू में जाके रिजेक्ट हो जाते हैं। फिर जो ऑन कैंपस जो होता है ना, जो अच्छे रोल्स होते हैं वहाँ पे आपको जाने नहीं मिलता है, तो सेल्स का प्रोफाइल मिलना ईजी हो सकता है। लेकिन जो कोर प्रोफाइल्स होती है, ठीक है, वहाँ पे कैंडिडेट में एक एक्स फैक्टर होना ज़रूरी है। एकदम एक्स एक्स फैक्टर नहीं, बट हाँ डेफिनेटली यार एक, एक ऐसा फैक्टर जो आपको इंडिविजुअल से अलग करता है, आप में वो एक जज्बा दिखाता है, सेल्फ ड्रिवन हो, मोटिवेटेड हो, कुछ क्रैक करने का आप में जज्बा है, ये सब चीज़ें मैटर करती है इंटरव्यू में। सो, अगर आप ऐसे बंदे हो जिसे MBA करने के बाद जॉबलेस नहीं रहना है तो कुछ चीज़ें समझ लो। अभी सोल्यूशन की तरफ आते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल, आपको जहाँ पे इंटर्नशिप करनी है आप बिंदास करो, आपको जो चीज़ में इंटरेस्ट है आपने वही फॉलो करनी चाहिए। That is rule number one. Because अगर आप ऐसी प्रोफाइल सेलेक्ट करोगे जिसमें आपको इंटरेस्ट नहीं है तो मोस्टली वो जॉब आप एक महीने में, दो महीने में, एक आध साल में छोड़ ही दोगे, ठीक है। उसके बाद स्विच करोगे, कोई और प्रोफाइल में जाओगे तो पिछला एक्सपीरियंस थोड़ा इररिलेवेंट हो जाएगा, ठीक है। नंबर वन, आपका इंटरेस्ट फॉलो करो। नंबर टू, कॉलेज में क्या चल रहा है ना उसके बारे में थोड़ा सा इंफॉर्मेशन होना चाहिए, ठीक है। फॉर एग्जांपल, कॉलेज में कौन सी कंपनीज आती है, क्या जॉब प्रोफाइल्स लेके आती है, कुछ कुछ चीज़ें फिक्स होती है, सिक्सटी सेवेंटी परसेंट फिक्स होती है, तो ये आप अपने सीनियर से पूछ सकते हो, प्लेसमेंट सेल से थोड़े से अच्छे रिलेशन बना लो, उनसे पूछ सकते हो, सो दैट आप, आपको पहले ही पता है कि भाई क्या होने वाला है, क्या आने वाला है। एंड अगर आपका इंटरेस्ट वहाँ पे है तो आप इंटर्नशिप वहाँ पे ही करो, वैसे ही कुछ रोल्स में करो, सो दैट आपका टाइम सेव हो जाएगा एंड आपने सेफ प्ले कर लिया। थर्ड थिंग इज कि पहले से आपको पता होने के बहुत सारे फ़ायदे हैं, जैसे आप आपका स्किल सेट जो है अकॉर्डिंगली बना सकते हो, मॉडिफाई कर सकते हो, सो दैट इंटर्नशिप वैसे कंपनी में मिले एंड जॉब के टाइम पे जब कैंपस प्लेसमेंट होना है तभी आपके पास एज होगा, क्योंकि रेलेवेंट एक्सपीरियंस है, वेदर यू आर फ्रेशर और वर्क एक्सपीरियंस होगा प्रायर, इट डजेंट मैटर। तीन चीज़ें हैं जिसमें सबसे ज़्यादा है कि अवेयरनेस होनी चाहिए, अलर्ट रहो, एंड आपके जो फ्रेंड्स हैं MBA के टाइम पे जो फ्रेंड्स बनते हैं वही आपके कॉम्पिटिटर्स भी है। ये थोड़ा सा डिफिकल्ट है डाइजेस्ट करने के लिए, लेकिन हाँ यही लोग हैं जो आपके साथ वो पर्टिकुलर कंपनी के प्रोसेस में बैठने वाले हैं and you are going to fight against that person, because job तो सबको चाहिए। एंड अगर आपको एक्सटर्नली जॉब अप्लाई करना है that is also not bad, तो वो इंटर्नशिप खत्म होने के बाद स्टार्ट कर दो, सो दैट क्योंकि एक्सटर्नल जॉब एप्लीकेशन में टाइम लगता है, it can be two months, three months, depends on the company policies, correct.
सबसे बेस्ट है कि जो इंटर्नशिप आपने की वहाँ पे कन्वर्ट करने का ट्राई करो, सो दैट ये जो दो साल आपने इन्वेस्ट किए हैं इसका मैक्सिमम आउटपुट आप निकाल सको। ओके, सो मैंने आपको केसेस एक्सप्लेन कर दिए, इसमें अंडरलाइन कर लेना स्किल सेट एंड आपका थॉट प्रोसेस, ये दो चीज़ों को आपको सॉर्ट करना पड़ेगा। एंड इन पोस्ट ग्रेजुएशन इतना मिनिमम एक्सपेक्टेड है। अगर आज के डेट में आप वो सॉर्ट नहीं कर रहे हो तो you have to rethink on your decision of MBA, क्योंकि MBA करना एक तो पोस्ट ग्रेजुएशन है, वहाँ पे भी अगर आपने I Q level E Q level low रखा एंड यू आर लाइक चल रहा है चलने दो, हो जाएगा, कुछ ना कुछ कॉलेज से मिल जाएगा, देन आपको जो एक्सपेक्टेड लाइफ है after MBA, salary, life, lifestyle जो भी है वो तो वैसे मिलने से रही, तो आपका दो साल का जो टाइम है वो वेस्ट हो जाएगा, अच्छे से उसका आउटपुट नहीं निकाल पाओगे। So that's it in this video. I hope आपको अच्छा लगा हो, थोड़ा लेंदी हो गया है तो क्षमा कीजिए, लेकिन हाँ इतनी इन्फॉर्मेशन होना ज़रूरी है, आपको बाहर इन्फॉर्मेशन कोई नहीं देगा for sure. Important links are there in the description box, कैसे खुद की प्रोफाइल का इंपॉर्टेंस बढ़ा है, कैसे न्यू स्किल्स सीखे एंड ऑल दिस थिंग्स, ठीक है, तो डिस्क्रिप्शन चेकआउट कर सकते हो। That's it in this video. और कौन से वीडियो टॉपिक्स कवर करने चाहिए वो भी मुझे बता देना कमेंट्स में। Thanks a lot for watching, stay connected and always keep that smile up.